जय श्री कृष्णा दोस्तों आए आज हम थोड़ी सी आज के लिए बड़ा ज्वलन टॉपिक है कस्टमर रिलेशन्शिप मैनेजमेंट आए आज थोड़ी सी उस टॉपिक पर चर्चा करते हैं संदर्भ है जो आज के उबरते युग में जो नए तरीके के शॉपिंग मॉल्स खुल गए है जिसमें कस्टमर के लिए उत्तम सुविधाय हैं एर कंडिशनिंग है बड़ा फॉर्मेट है लाज फॉर्मेट है और बहुत सारे ब्रैंड्स बहुत सारे प्रोड़ाक्स बहुत सारे स्की को मॉडर्न डिटेल ट्रेड कहते हैं इस फॉर्मेट के तहट जब आप अपनी सेल को बढ़ाना चाहते हैं तो आप कुछ अवर्टिजमेंट देते हैं मार्केट में प्रिंट मीडिया में एलेक्ट्रॉनिक मीडिया में जो की अधिकतर आपकी ब्रैंड की वैल्यू बढ़ एक तरीका अपने सेल्स को बढ़ाने का एक एफेक्टिव कस्टमर रिलेशन्शिप मेंगमेंट की इंप्लिमेंटेशन भी है CRM की जो कॉंसेप्ट है इस CRM के कॉंसेट में एक एहम अंग निभाता है तीन लव्ज आज मैं आपसे इन तीन लव्जों के बारे में बात करना चाहता हूं What are these three words? Recency, Frequency and Monetary Value जी हां दोस्तों R, F, M एक एक करके समझते हैं Recency मतलब अगर हम देखें कि हमारे ग्रहाकों में वो कौन से ग्रहाक हैं जो एक निर्धारित रिसेंसी समा लिजे कि पिछले तीन महिने में आये हैं या पिछले छे महिने में आये हैं तो जो ग्रहाक पिछले छे महिने में एक बार आये हैं दो बार आये हैं इनको हम बोलेंगे कि इनकी रिसेंसी पिछले छे महिने में एक बार है या पिछले छे महिने में दो बार है इसी तरीके से frequency अब जब एक recency को हमने धारित कर लेते हो उस recency के अंतरगर कितने बार वो customer आये हैं एक बार आये हैं, दो बार आये हैं, तीन बार आये हैं, दस बार आये हैं, So, this is the frequency of the visit of the customer. So, हमने recency तह कर ली, हमने frequency तह कर ली और इस frequency के तहत, अब हम तीसरा पाइदा जो के monetary value. तो क्या ticket size है किसी customer का, अगर हमने अधारित करते हैं कि recency छे महिने का रखते हैं, frequency तीन बार का रखते हैं, तो we are going to say that in the last six months, with a frequency of three visits to the store, what has been the average buying or average ticket size of billing for a particular customer? जब हम इन तीन तत्वों को, which is recency, frequency and monetary value, जब इन तीनों को जोड के जब हम अपने past history को study करते हैं, तो आपको कुछ बहुत interesting trends, बहुत अच्छी permutations निकल के आएंगी, और ये आपको मदद करेगा एक focused campaign, marketing campaign चलाने के लिए, क्योंकि देखिए दोस्तों, आज advertisement इतना महँगा हो गया है, कि एक अंधेरे में तीर माने जैसा advertisement करें, और हमें पता ही नहीं चले कि इसका actual भुकतान क्या हो रहा है, इसकी actual lab क्या मिल रही है मुझे, इससे बहतर है कि हम अपनी RFM data को study करें, on the past historical footfalls in our showroom, और फिर उस RFM data को study करके, हम कुछ focused email campaigns चलाएं, यूँकि focused email campaign ही आपको result देगा, और वो result जो कि cost effective भी होगा, तो ये जो concept है RFM, Recency, Frequency and Monetary Value, इसके उपर थोड़ी और सी और Google करके समझिये, कि RFM का भेदर उप्योग कैसे हो सकता है, और इसको अपने modern retail trade business में अवश्य इस्तमाल केजिए, फिलहाल के लिए इसी पर बहुत बहुत धन्यवाद, जैश्री कृष्णा,